मुख्तार और यही अफजाल लोगों को दौड़ा के या इस तरीके से दंगे करवाने का काम, या मेरे पिताजी की हत्या समय सात लोगों की हत्या कराई गई, उस समय का कार्यकाल रहा हो, तो आखिर इससे पहले भी ये विधायक और सांसद रहे हैं, उस समय क्यों नहीं इनको तकलीफ हुआ करती थी?
हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं पीयूष राय जी, पूर्व बीजेपी विधायक स्वर्गीय कृष्णानंद राय के बेटे हैं, लगातार अंसारी परिवार के खिलाफ लड़ते भी आ रहे हैं। सवाल इस बात का है कि आप लोग चूंकि उनकी सारी एक्टिविटीज को देखते रहे हैं, समझते रहे हैं, उनके खिलाफ लड़ते रहे हैं, आप लोग का क्या सोचना है, क्या इन आरोपों में वाकई दम है जिस तरीके से आरोप लगा रहे हैं, या फिर इस आरोप के पीछे कोई दूसरी कहानी भी हो सकती है?
सबसे पहले तो आशुतोष जी आपका मैं धन्यवाद करूंगा और आपके सभी व्यूअर्स को मैं होली की ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ। देखिए, ये सब एक माया जाल है और सबसे बड़ी बात ये समझने की है कि जो व्यक्ति अपने जीवन काल में चार बार पांच बार विधायक रहा हो, दो बार सांसद रहा हो, उसकी सबसे बड़ी ख्याति या सबसे बड़ी उपलब्धि यही रही है अपने विधायकी के या सांसदी के कार्यकाल में कि उसने हमेशा दूसरे के जीवन में भय व्याप्त करने का काम किया है। ये तो मेरा मानना है कि जब से 2014 में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार हो या 2017 में जब से योगी जी की सरकार आई है, सारे माफियाओं के खिलाफ जिस तरीके की कार्रवाई, माफियाओं के खिलाफ जीरो जो नीतियां रही हैं, जीरो टॉलरेंस की नीतियां अपनाई है योगी सरकार ने, इनको कोई ना कोई बहाने तो अपने चुनाव के टाइम पे चाहिए ही होते हैं। अब आप ये सोचिए कि उन्होंने अपने भाषण में उन्होंने ये कहा है कि उनके पिछले पाँच साल की सबसे बड़ी ख्याति है जो वो दर्शकों, जो वोटर्स हैं गाजीपुर के, बता रहे हैं पीएमजीएसवाई का रोड। आप और हम सब लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा हर जनपद में ये दिया जाता है और ये कार्य करवाया जाता है। इसके लिए किसी सांसद को न किसी पैरवी की जरूरत होती है और न ही किसी बजट लाने की जरूरत होती है, और वो इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। और आप सोचिए, उस समय का दौर सोचिए जब ये लोग जब अपने चरम पे थे और सपा बसपा की सरकार हुआ करती थी इससे पूर्व में, तो उस समय इन लोगों के लिए ये भी ख्याति नहीं थी। उन लोगों के लिए उस समय बस इतनी ही ख्याति थी कि आप अगर वोट देंगे या नहीं देंगे तो आपको जान से मरवाने के लोग धमकी दिया करते थे। लेकिन अब जैसे परिस्थितियां बदली हैं, आज जो सुशासन इस प्रदेश में आदरणीय योगी जी द्वारा, महाराज जी द्वारा लाया जा लाया गया है और जीरो टॉलरेंस की नीति इन अपराधियों के खिलाफ जो अपनाई गई है, उसी का नतीजा है कि इन लोगों को कुछ न कुछ भ्रांतियां जनता के बीच में व्याप्त कर रही हैं, जिससे कि ये लोग सेंटिमेंट होकर जनता इनको वोट कर सके, क्योंकि इनके पास वोट मांगने के लिए कोई दूसरी वजह है नहीं और इनको ये लगता है कि जनता इनके इस बहकावे में आ जाएगी। तो मेरा मानना है कि जनता ने पिछला कार्यकाल आदरणीय मनोज सिन्हा जी का भी देखा है, जिन्होंने अपने पूरे पाँच साल के कार्यकाल में करीब छत्तीस हजार करोड़ तक का काम गाजीपुर में, चाहे वो रोल रेल कम रोड जो उन्होंने बनवाया उसका प्रोजेक्ट हो, चाहे कई ट्रेनों का काम हो, उस वो कार्यकाल भी देखा और इनके पाँच साल के कार्यकाल को भी लोगों ने देखा है।
मोटिव क्या हो सकता है? क्या एक पब्लिक सेंटीमेंट जो खासतौर से जो एक अंसारी परिवार के परंपरागत जो वोटर्स रहे हैं, जो छिटक कर शायद बीजेपी की ओर चले गए, तो फिर से उन फिर से उनको गोलबंद करने की कोशिश है। मुख्तार अंसारी के नाम पर ये कहा जा रहा है कि देखिए जो मौजूदा सरकार है वो अत्याचार कर रही है, तो क्या एक सिंपैथी गेन करने की कोशिश की जा रही है क्या अंसारी परिवार की ओर से?
देखिए, मैं आशुतोष जी आपको एक चीज़ बताऊं, आपके किए हुए कर्मों का जो भोगदंड है वो इसी पृथ्वी पे मिलना है और ये जनता जनार्दन बहुत अच्छे से जानती है। क्या जनता ने वो दिन और वो समय नहीं देखा होगा कि जब मुख्तार और यही अफजाल लोगों को दौड़ा के या इस तरीके से दंगे करवाने का काम, या मेरे पिताजी की हत्या समय सात लोगों की हत्या कराई गई, उस समय का कार्यकाल रहा हो।
गाजीपुर का मूड क्या है इस बार? क्योंकि अभी बीजेपी का कोई प्रत्याशी तय नहीं हो पाया। कहा यह जा रहा है कि मनोज सिन्हा जी के भी परिवार से कोई आ सकता है या वो खुद आ सकते हैं, और ब्रिजेश सिंह का भी नाम सामने आ रहा है या उनके परिवार का कोई आ सकता है।
देखिए आशुतोष जी, मैं आपको बताऊं और एक जिम्मेवार कार्यकर्ता होने के नाते ही मैं ये बात कहूंगा कि एक भारतीय जनता पार्टी का जो भी कार्यकर्ता है और जो भी वोटर है वो कमल के फूल को अपना प्रत्याशी मानता है। वो चाहे मनोज जी कभी रहे हों, चाहे उनके परिवार से कोई आए, चाहे ब्रिजेश सिंह आए, चाहे कोई फलाने ढिमाके जो भी आए, प्रत्याशी हमेशा नरेंद्र मोदी और आदरणीय योगी जी के किए हुए कार्यों का होता है और प्रत्याशी हमेशा कमल का फूल होता है। बस इंतजार है, प्रत्याशी कोई भी हो, इंतजार है एक जून का, जिस दिन ये पोलिंग होगी। और मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इनके किए हुए का जो इन्होंने पाँच साल में किए हुए काम है, इसका रिजल्ट उनको एक चार जून को देखने को मिलेगा।
For more of such videos, do like, share and subscribe to ET Now Swadesh.